तो देखिए दोस्तों, इंडियन air force में जो इंग्लिश का syllabus है ना, वो किस प्रकार का है और मैं अभी क्वेश्चन भी आपको दिखाने जा रहा हूँ, ठीक। क्वेश्चन पेपर और आपको प्रीवियस ईयर का जो आए हैं क्वेश्चन वो किस प्रकार आते हैं देखेंगे। तो देखिए, इंडियन air force में ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं, ठीक, इंग्लिश से, चाहे ग्रुप एक्स हो चाहे ग्रुप वाई हो। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला आता है आपका पैसेज से, ठीक। इसमें कितने प्रकार के पैसेज पूछे जाते हैं? तीन प्रकार के, ठीक, पहला, दूसरा और तीसरा। अब आइए जानते हैं ग्रामर। ग्रामर में भी पहले प्रकार में आपका सब्जेक्ट, वर्ब, कॉन्सेप्ट वगैरह में पूछा जाता है। ये चार प्रकार के होते हैं, ठीक। इसे आप अच्छे से एक बार रेडी कर लीजिएगा। अब देखिए दूसरे प्रकार के ग्रामर में क्या आता है, आपके यही आ जाते हैं the preposition, noun and pronoun, adjective, ठीक, वर्ब, एडवर्ब, कंजक्शन, मॉडल्स वगैरह वगैरह आ जाते हैं। तो ये कितने टोटल हैं? टोटल नौ हैं, ठीक। उसके बाद हमारे आ जाते हैं वोकेबुलरी, यानी कि शब्दकोश से। तो ये कितने आ जाते हैं आपकी अंग्रेजी के शब्दकोश अच्छे खासे होने चाहिए, ठीक। इसके लिए साइनोनोम, एंटोनोम वगैरह आप याद कर लीजिए अच्छे से, ठीक। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन और स्पेलिंग जो है आप करेक्ट अच्छे से ध्यान में रखें। तो ये चीज़ हो गई, ये छः प्रकार के आते हैं, ठीक। अब देखिए, अब आता है आपका narration. ये आते हैं लगभग थ्री, थ्री मार्क्स के narration आते हैं, ठीक। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच दोनों में होते हैं। तो देखिए ये एक, दो और तीन, तीनों टाइप आप अच्छे से कंप्लीट कर लें। और फिर आता है हमारा voice. voice दो मार्क्स का होता है, तो इसमें एक्टिव और पैसिव voice होते हैं, ठीक, दोनों एक एक क्वेश्चन आते हैं। तो पहला और दूसरा आप अच्छे से देख लें। उसके बाद आपको अंतिम में मिलेगा जंबल सेंटेंस, ठीक। तो अब आइए देखते हैं हम कि किस प्रकार का क्वेश्चन आता है, ठीक। अब आइए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए मॉडल क्वेश्चन है, ठीक, ये किस प्रकार का है देखिए, मॉडल क्वेश्चन पेपर इंग्लिश। तो air force में ना बिल्कुल इसी प्रकार का आएगा। पहले देखिए पैसेज को पढ़ना है, ठीक, पैसेज को नहीं पहले प्रश्न को पढ़ना चाहिए। अक्सर बोला जाता है कि पहले आप पैसेज को पढ़िए, ठीक, यहाँ पे आपको फॉलो करने बोलेगा, लेकिन आप पहले क्वेश्चन को पढ़िए सभी को एक बार, उसके बाद यहाँ पे पढ़ते जाइए पैसेज और जहाँ जहाँ आंसर मिलते जाइए आप उसको नोट करते जाइए, ठीक। तो देखिए आपको पैसेज से कितने क्वेश्चन मिले हैं, पैसेज से आपको चार क्वेश्चन मिल गए हैं, ठीक, यानी कि आप अच्छे से पैसेज बना लेंगे तो आपको यहाँ पे चार मार्क्स मिल जाएंगे। उसके बाद आपको आया है identify the incorrect spelled word, यानी कि गलत वर्ड आपको चुनना है, इसमें आ जाते हैं आपके वन मार्क्स। उसके बाद चूज द वर्ड ऑलमोस्ट, आपकी मतलब सभी प्रकार के ग्रामेटिकल मिला करके आपके हो जाते हैं यहाँ पे एट मार्क्स तक, ठीक। उसके बाद सेंटेंस से आ जाते हैं आपके एक मार्क्स, और यहाँ पे एक ब्लैंक होता है, फिल इन द ब्लैंक, इसमें आपको तकरीबन पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक दो तीन पाँच क्वेश्चन, ठीक। तो अच्छे से आप एक बार कंप्लीट कर लें। देखिए मैं सारा कुछ आपको अच्छे से क्लियर करके दिखा देता हूँ, ठीक।
उसके बाद आपके पंद्रह नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे आ जाते हैं sentence that convey the same meaning as the given sentence, ठीक, सेम मीनिंग वाले भी आपको चुनने होते हैं। उसके बाद सिक्सटीन सेवनटीन स्पोर्ट दी, मतलब सभी प्रकार के ना आपको एक बार कंप्लीट करना होगा ग्रामर, ठीक। उसके बाद अच्छे से एक बार पढ़ लेंगे तो सारा का सारा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए और एक बार मैं इसको नीचे से ऊपर की ओर स्क्रॉल कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से देख लें क्वेश्चन को, और हो सके तो नोट कर लें, ठीक, क्योंकि बेटर होगा नोट करने से। सारे प्रश्नों को आप स्क्रीनशॉट ले लें। अब देखिए आपको क्या रणनीति अपनानी होगी। सबसे पहले आप पैसेज को बनाएं, ठीक, उसके बाद हो सके तो narration और voice पे ज़्यादा ध्यान दें, ठीक। आप इसमें अगर एट मार्क्स ला लेते हैं ट्वेंटी में तो आप इसमें क्वालिफाई कर जाएंगे, ठीक। तो ये था हमारा इंग्लिश का पेपर। अब हम नेक्स्ट वीडियो आपको बहुत सी air force के जितने भी हैं, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, रागा है, सारे के सारे आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर और syllabus मिल जाएगा हमारे वीडियो पे, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद। अपने पढ़िए और हक के लिए लड़िए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।